Hi friends, welcome to Abida's kitchen. तो कैसे हैं आप लोग? उम्मीद करते हैं मेरे सभी व्यूअर्स हैप्पी और हेल्दी होंगे। आज बनाने वाले हैं मुंबई स्टाइल पालक फ्रैंकी, जो कि बनाने में बहुत ही इजी है, खाने में बहुत ही डिलीशियस है, साथ ही साथ बहुत ही हेल्दी है। जी हाँ, बहुत ही यमी रेसिपी है, मिनटों में बनके तैयार हो जाती है। वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा। साथ ही अगर आप इस चैनल पे न्यू है तो चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। साथ ही उस बेल आइकन को जरूर प्रेस कर दीजिएगा ताकि जब भी मैं अपनी वीडियो अपलोड करूँ आप तक वो सबसे पहले पहुंच सके। तो चलिए फिर फटाफट से शुरू करते हैं।
तो पालक फ्रैंकी बनाने के लिए यहाँ पे मैंने पालक लिया है, अदरक है, मिर्ची है और आटा लिया है डेढ़ कप करीब। तो सबसे पहले हम पालक तैयार करेंगे। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं जैसे कि पानी बिल्कुल अच्छे से मैंने खौला लिया है और अब हम गैस का फ्लेम ऑफ करके दो मिनट के लिए पालक के पत्तों को उसमें छोड़ देंगे और दो मिनट बाद इन पत्तों को निकाल लेंगे हम और इसके बाद हमें इन्हें एकदम ठंडे पानी में डाल के रखना है दो मिनट के लिए, जिससे कि ये अच्छे से ठंडे हो जाएं और इनका जो कलर है ना, ऐसा करने से बिल्कुल हरा बना रहता है। तो बस हमारा पालक ठंडा हो गया है। अब हम इसकी प्यूरी तैयार कर लेंगे। यहाँ पे मैंने मिर्च और जो अदरक ली है वो भी इसमें काट के डाल दी है। मिर्ची आप अपने स्वाद के अनुसार बढ़ा भी सकते हैं। तो लीजिए प्यूरी बनके तैयार है हमारी। अब इसी प्यूरी से हमने ये डो तैयार करना है। तो यहाँ पे बाउल में मैंने आटा डाल दिया है और उसमें हम ये प्यूरी डाल देंगे। साथ में हमने इसमें डालना है नमक, बाकी हमें कोई मसाला इसमें और ऐड नहीं करना है। तो इससे हम एक अच्छा सॉफ्ट डो लगाकर तैयार कर लेंगे। ये देखिए इस तरह से। तो अभी इसे ढक के साइड में रखते हैं और फ्रैंकी के साथ परोसने के लिए हमने बनानी एक बहुत ही चटपटी सी चटनी। तो जिसके लिए यहाँ पे मैंने धनिया और जीरा को अच्छे से रोस्ट कर लिया है, ये देखिए इस तरह से। और फिर से मिक्सिंग जार लेंगे, उसमें हमने धनिया डाल देना है एक कप के करीब। तो 10 से 15 हरी मिर्च ली है मैंने यहाँ पे, धनिया और जीरा लिया है जिसे हमने भून लिया था। नमक डाल के इसको हमने अच्छे से ग्राइंड कर लेना है और लीजिए हमारी तीखी चटनी भी बनके तैयार है। और यहाँ पे मैंने कुछ वेजीज लिए हैं, आप अपनी पसंद की वेजीज ले सकते हैं। हमें इन्हें थोड़ा सा फ्राई करना है तो एक पैन ले लेंगे, उसमें डालेंगे हम ऑयल और जैसे ही हमारा तेल गर्म हो जाएगा तो सबसे पहले हम इसमें प्याज ऐड कर रहे हैं, जिसे मैंने इस तरह से लच्छों में काटा है। तो प्याज को हल्का सा भुन जाने देंगे और इसके बाद हम इसमें अदरक लहसुन का पेस्ट डालेंगे और उसे भी हमें अच्छे से भून लेना है जब तक इसका कच्चापन जो है वो दूर नहीं हो जाता है। और अब हम इसमें सब्जियां ऐड करेंगे। तो सब्ज़ी आप अपनी पसंद की ले सकते हैं या फिर जो सब्जियां आपके बच्चे खाना पसंद करें वो आप ले सकते हैं। यहाँ पे मैंने गाजर लिया है, शिमला मिर्च लिया है, मशरूम लिया है और साथ ही में हमने थोड़ा सा पनीर भी लिया है। तो यहाँ पे मैं रेड चिली फ्लेक्स और साथ में ही पिज़्ज़ा सीजनिंग इसमें ऐड कर रही हूँ। नमक डाल देंगे स्वाद अनुसार, थोड़ा सा काली मिर्च का पाउडर डालेंगे और इन सभी चीज़ों को भी अच्छे से हमने भून लेना है। तो अब सब्जियों को हम मसालों के साथ करीब दो मिनट के लिए फ्राई कर लेंगे और लास्ट में इसमें हमने डालना है पनीर।
और पनीर डाल के हमें बस इसे थोड़ी देर ही कुक करना है, ये देखिए। और हमारी जो Stuffing है ये बनके तैयार है। तो गैस का फ्लेम हम ऑफ कर देंगे और इसे रखते हैं हम साइड में। और यहाँ पे ये देखिए हमारा डो भी बहुत अच्छे से सेट हो गया है। तो इसमें से हमने पेड़े निकाल लेने हैं। आप रोटी जितना बनाते हैं उसे थोड़ा सा बड़ा हमने पेड़ा निकालना है, क्योंकि हमने ना पतला सा और बड़ा बनाना है, क्योंकि रोल के लिए जो रोटी बनती है वो थोड़ी सी बड़ी बनाई जाती है। तो इसे हमने अच्छे से बेल लेना है और शेप की आप चिंता ना करें, बस ध्यान रखना है कि जितनी बारीक आप इसे बेल सकते हैं उतना बारीक आप इसे मतलब पतला रोटी को बेलना है। और उसके बाद इसको अच्छे से हमने सेकना है। तो ये देखिए एक तरफ से हमारी रोटी सिक गई है और दूसरी तरफ से भी इसमें धीरे धीरे बबल्स आ रहे हैं। तो हम क्या करेंगे ना, घी लेंगे और उसके बाद हमें इस पे अच्छे से घी को स्प्रेड कर देना है और इसे पलट के अच्छे से हमने क्रिस्पी करारा होने तक सेक लेना है। तो ये देखिए इस तरह से हम दोनों तरफ से अपनी ये जो रोटी है इसको अच्छे से सेक लेंगे और ये बनके तैयार है। तो इसी तरह हम सभी रोटियां बना लेंगे। अच्छे से घी लगा के उनको हमने दोनों तरफ से सेक लेना है। और अब हम इसके अंदर Stuffing भरेंगे। तो यहाँ पे सबसे पहले हम इसमें ये जो तीखी चटनी है इसको लगाएंगे और इसके बाद सेंटर में इस तरह से हम Stuffing रखेंगे। और यहाँ पे मैं मेयोनी लगा रही हूँ, तो ये देखिए। और इसके बाद हम कुछ कच्ची वेजीज भी इसमें डालेंगे, जो सैलेड होता है वेजी का। और ये है पनीर रोल बनाने के लिए हमने इसके ऊपर पनीर डाल दिया है ग्रेट करके। वैसे हमने Stuffing में भी पनीर डाला है, पर इस तरह से ग्रेट करके डालते हैं तो वो एक अलग ही फ्लेवर आता है हमारी फ्रैंकी में। तो इसे अच्छे से टाइट रोल बनाकर तैयार कर लेना है। तो ये लीजिए, ये एक स्टाइल है। मैं एक और स्टाइल आपको दिखाती हूँ। तो हमने ऐसे रोटी लेनी है, उस पर वही हमने तीखी चटनी लगानी है, साथ में हमने मेयोनी लगानी है। तो यहाँ पे हम इसमें मेयोनी सेंटर में ना डाल के अच्छे से पूरी रोटी पे स्प्रेड करेंगे। उसके बाद में हमने उसी तरह से बीच में Stuffing रखनी है और सैलेड लगाना है और इसको अच्छे से टाइटली रोल बनाकर तैयार कर लेना है। तो लीजिए Palak Frankie बन के तैयार है, है ना, बहुत ही डिलीशियस और यमी, और साथ में फटाफट से बन गई है। तो बच्चों के लंच बॉक्स ही एक टेंशन आपकी दूर हो गई है। इसे जरूर ट्राई कीजिएगा, आपको ये बहुत पसंद आएगी। आज की वीडियो के लिए इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज, बाय।